गोरगपूर जिले में रविवार को साथ नए कोरोना संक्रमित मरीज मिले हैं जिसमें शहरी छेत्र में तीन कोरोना संक्रमित मरीज मिले हैं जबकि ग्रामीर छेत्र में चार कोरोना संक्रमित मरीज मिले हैं वहीं BRD Medical College गुरकपूर में 56 वर्षी एक महिला की मौत हुई है, इसके बाद से जिले में संक्रमितों की संख्या 69,237 हो गई है, इन में 849 की मौत हो चुकी है, 58,256 लोग स्वस्थ हो चुके हैं जबकि एक्टिव केस 142 हो गए हैं इस संबंद में सियमो डॉक्टर सुधाकर पांडे ने लोगों से विसे साधानियों को बरतने की अपील भी की है, दोगर्श की दूरी मास्क है जरूरी सामाजिक दूरी का करेपालन अपने और अपने परिवार को बनाये स्वस्त और सुरक्षित, सियमो डॉक्टर सुधाकर पिशाद पांडे ने बताया कि जिमारी से बचने के लिए विसे सतकता बरतनी होगी और लोगों को भीरभार से बसते हुए मास्क का इस्तमाल करना होगा, जब तक की कोरोना की वैक्सिन सभी को लग नहीं जाती, तब तक मास्क ही सबसे बड़ा हतियार है